Washing machine का ड्रायर काम नहीं कर रहा है तो कैसे आप अपने वॉशिंग मशीन की ड्रायर प्रॉब्लम को घर पर ही ठीक कर सकोगे, कैसे करना है, इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखें। चलिए हम आपको आगे दिखाते हैं। तो ये देखिए, ये है हमारे पास एलजी कंपनी का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। अब हमें इसके पीछे के साइड चलना होगा। ये है इसके पीछे कवर, जहां से स्क्रू लगे होते हैं, तो इसके स्क्रू को निकाल देने हैं। और उसके बाद सबसे पहला काम तो आपको ये करना है कि अपने वॉशिंग मशीन की प्लग वायर यानी कि बिजली की बोर्ड से ये प्लग वायर निकाल दें। उसके बाद कि कवर को खोलो, पीछे वाले कवर को खोलना है। खोलने के बाद यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, ये होता है इसकी ब्रेक वायर, जो कि देखिए पूरा ढीला पड़ा हुआ है, देख पा रहे हैं। और हमारे जो वॉशिंग मशीन की जो डोर है वो भी लगा हुआ है, लेकिन ये जो ब्रेक वायर है वो ढीला हुआ है। तो ये देखिए, आपको मैं दिखाता हूँ, ये है इसकी मोटर और ये इसकी ब्रेक वायर, जो कि यहाँ से इसकी वायर खसक चुका है, देख सकते हो। तो हमें इसकी वायर को इससे टाइट करना होगा। इसके लिए हम पहले इसकी ड्रायर डोर को ऊपर उठाते हैं। ये देखिए, ऊपर उठा दीजिए। के बाद इसको थोड़ा सा ढीला करो। अब आप इस मोटर के पास ध्यान से देखें तो इसको इस तरीके से खींचे, ये दिख रहा होगा आपको, इस तरीके से खींचे और यहाँ से तार को इस ब्रेक में लगा दें। अब ये बराबर हो गया। अब यहाँ से आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, इसको ऐसे करके यहाँ से इसमें फंसा दीजिए इस तरीके से। अब ये ब्रेक डोर लगाते ही टाइट हो जाएगा। चलिए मैं डोर लगा देता हूँ। ये देखिए, ये टाइट हो गया। अब ये जो ब्रेक होते हैं ये अच्छे से फ्री हो गया, आपकी मोटर जो है ये अच्छे से घूमने लगेगा। अगर आपकी वॉशिंग मशीन में ये वाला प्रॉब्लम नहीं है तो नेक्स्ट प्रॉब्लम आप चेक करेंगे कि ड्रायर बिल्कुल नहीं चल रहा तो क्या फॉल्ट हो सकते हैं। तो इनकी जो वायर है उसको पूरा बारी बारी से एक एक करके चेक करो। कई बार तो ऐसे होते हैं कि आध तार कहीं से कटे होते हैं, जिसको आप कलर से कलर मिलाकर और साइज को मिलाकर ज्वाइंट कर सकते हैं। अगर आपको नीचे में ये वायर में कोई कटिंग या फॉल्ट नहीं दिखे तो ये होता है इसकी ड्रेन वाली वायर रस्सी। इसको खोलेंगे, खोलने के बाद आप इसके ये जो पैनल होते हैं उसमें स्क्रू लगा होता है, देखिए। इसको खोलने के बाद यहाँ से साइड से थोड़ा सा आप ताकत लगा के ठोकेंगे तो इसकी जो लॉक है वो साइड से खसक जाएगा। अब ये पार्ट खुलने वाला है, देख सकते हो। तो मैं यहाँ से इसके डोर को हटा देता हूँ।
ये देखिए, ये देखिए, ये जो पैनल है इस तरीके से खुल जाता है। तो कई बार तो ऐसा होता है कि यहाँ पर चूहे वगैरह तार को काट देते हैं। जैसे यहाँ पर एक देख रहे हैं कि डंक पड़ा हुआ है चूहे का, दांतों का निशान, और कई तार तो हमने जोड़े हैं। देखिए ऐसे ही आपके वाशिंग मशीन में कुछ तार कहीं कटे होंगे तो उसको कलर से कलर मिलाकर ज्वाइंट करो। अगर तार नहीं कटा हुआ है तो यहाँ पर देखिए स्विच लगा हुआ है। ये स्विच डोर को खोलने पर ऑफ होते हैं, देखिए, और डोर को लगाने पर ये स्विच आपस में ऐसे ज्वाइंट होता है। तो कई बार ये स्विच में कार्बन आ जाते हैं, जिसे सिंपल टेस्टर या फिर कोई चीज से घिसने वाले चीज से आप उसको थोड़ा सा घिस दीजिए। ये देखिए, ये इस तरीके से घिस दो। घिसने के बाद पिन अच्छे से साफ हो जाएंगे। तब फिर आप इसको वापस लगाएंगे तो ये चेक कर लेना कि ये जो स्विच है प्रॉपर ज्वाइंट हो रहा है कि नहीं। तो ऐसे ही कई बार छोटे-छोटे फॉल्ट होते हैं जिसको आप अपने घर पर ही ठीक कर सकते हो। हम फिर से मिलेंगे कोई नई वीडियो में नई जानकारी लेकर।